नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोग Deled3rdSemester की तैयारी कर रहे हैं और इसके अंतर्गत हम आज Deled3rdSemester का पेपर नंबर टू यानी समावेशी शिक्षा एवं विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों की शिक्षा निर्देशन एवं परामर्श का Model paper -2 लेकर आए। तो दोस्तों जैसे ये Deled3rdSemester में इंपॉर्टेंट है, वैसे ही ये यूपी टेट, ctet और supertet में भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लगभग कोर्स पूरा डीएलएड का ही वहां पर पूछा जाता है। तो ये जो चैप्टर है, ये जो विषय है आपका पेपर नंबर टू, इसका Model paper -2 आज हम पढ़ेंगे। इसका Model paper -1 हम पहले अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर वो वीडियो जरूर देख लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का Model paper -2। पहला प्रश्न है, सामान्य बच्चों में बुद्धि लब्धि कितनी होती है? सामान्य बच्चों में बुद्धि लब्धि होती है नब्बे से एक सौ दस। आसान से क्वेश्चन के साथ शुरुआत करेंगे ताकि मनोबल बना रहे। सामान्य बच्चों में बुद्धि लब्धि जो होती है वो होती है नब्बे से एक सौ दस। सामान्यतः दो ही तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं बुद्धि लब्धि, बुद्धि लब्धि संबंधित, या तो सामान्य पूछ लेगा या तो प्रतिभाशाली पूछ लेगा एक सौ चालीस से अधिक। ठीक है, प्रतिभाशाली पूछेगा तो एक सौ चालीस से अधिक और सामान्य पूछेगा तो नब्बे से एक सौ दस। अगला प्रश्न है, an enriched curriculum for rapid learners किसकी पुस्तक है? तो ये है होलिंगवर्थ। दोस्तों ये प्रश्न दो हज़ार उन्नीस में आ चुका है, तो हो सकता है अब अगली बार ये प्रश्न ना पूछा जाए, लेकिन अगर कभी रिपीट हो जाए तो आपको याद जरूर होना चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या तीन, दो बुद्धि परीक्षणों के नाम लिखो। सबसे पहले हम यहाँ ये समझ लेते हैं कि बुद्धि परीक्षण का वर्गीकरण या बोल सकते हैं कि वर्ग बुद्धि परीक्षण के प्रकार कौन-कौन से होते हैं। तो तीन तरीके के प्रकार होते हैं, व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण, सामूहिक बुद्धि परीक्षण और क्रियात्मक बुद्धि परीक्षण। ठीक है, ये तो हो गए आपके प्रकार या कह सकते हैं बुद्धि परीक्षणों का वर्गीकरण है ये। अब बात करें बुद्धि परीक्षणों के नामों की, तो आपके सामने ये पांच नाम दिए हैं, साइमन बीने बुद्धि परीक्षण, स्टैनफोर्ड बीने बुद्धि परीक्षण, भाटिया बुद्धि परीक्षण, आर्मी अल्फा परीक्षण, आर्मी बीटा बुद्धि परीक्षण। तो ये हैं आपके सामने पांच बुद्धि परीक्षणों के नाम। अगला प्रश्न है, डाइट को दो विभागों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर हमने आपके सामने चार विभाग लिख दिए हैं। पहला शैक्षिक विभाग, दूसरा प्रबंधक विभाग, तीसरा प्रशिक्षण विभाग और चौथा है परामर्श विभाग। ये डाइट के चार विभागों के नाम यहाँ पर लिखे गए हैं। अगला प्रश्न है, समस्यात्मक बालक किसे कहते हैं? ऐसे बालक जिनका व्यवहार सामान्य बालकों की तरह नहीं होता, समस्यात्मक बालक कहलाते हैं।
ऐसे बालक समाज हो या विद्यालय, प्रत्येक स्थान पर समस्या पैदा करते हैं। उदाहरण के रूप में हम ले लेते हैं कि जो चोरी करने वाले बालक होते हैं, झूठ बोलने वाले बालक होते हैं, ये सब समस्यात्मक बालक की श्रेणी में आते हैं। ये ऐसे बालक होते हैं, इनका व्यवहार जो है वो सामान्य नहीं होता, सामान्य बालकों की तरह इनका व्यवहार नहीं होता। ऐसे जो बालक होते हैं वो हर जगह, चाहे आपके टीचर हों, चाहे आपके रिश्तेदार हों, चाहे आपके दोस्त हों, ये सबको परेशान करते रहते हैं। ऐसे बालक समस्यात्मक बालक कहलाते हैं। अगला है विशिष्ट बालक कौन से होते हैं? सामान्य बालकों के अलावा सभी बालक विशिष्ट बालक कहलाते हैं। विशिष्ट बालक प्रतिभाशाली भी हो सकते हैं और मंद बुद्धि भी, ठीक है। जितने भी विशिष्ट बालक होते हैं वो सामान्य बालकों के साथ समायोजन नहीं कर पाते। मतलब क्या है कि वो सामान्य बालकों के साथ पढ़ाई नहीं कर सकते, सामान्य बालकों के साथ खेल कूद नहीं कर सकते। भाई जो प्रतिभाशाली है वो कहेगा कि हम सामान्य बालकों के साथ नहीं खेल सकते, जो मंदबुद्धि है वो तो हीन भावना से ग्रसित है, तो वो भी सामान्य बालकों के साथ खेल कूद नहीं हो सकती और पढ़ाई नहीं कर सकता। तो ये है इसका मतलब, ऐसे बालक जो होते हैं वो सामान्य बालकों के साथ समायोजन नहीं कर पाते। अगला प्रश्न है, पिछड़े बच्चे वे हैं जिसकी शैक्षिक लब्धि या बुद्धि लब्धि कह सकते हैं शिक्षा अंक पचासी से कम हो, यह किसका कथन है? यह सिरिल बर्ट का कथन है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपकी शिक्षक भर्ती परीक्षा में भी पूछा जा चुका है कि जिसकी शिक्षक शैक्षिक लब्धि या बुद्धि लब्धि पचासी से कम है वो पिछड़े बच्चे होते हैं। ये किसका कथन है? सिरिल बर्ट का। अगला प्रश्न है, आंशिक शारीरिक अक्षम बच्चे कितने प्रकार के होते हैं? तो इन्हें मुख्यतः चार भागों में विभाजित किया गया। पहला है दृष्टि बाधित, श्रवण बाधित, वाक दोष और अस्थि बाधित। इनके बारे में शायद मैं पिछले Model paper में बता चुका हूं कि दृष्टि बाधित जिन्हें दिखाई देखने में समस्या है, श्रवण बाधित जिन्हें सुनने में समस्या है, वाक दोष जिन्हें बोलने में समस्या है, अस्थि बाधित जिसकी हड्डियों में कोई समस्या है। अगला प्रश्न है, आंशिक रूप से दृष्टि चाल दृष्टि बाधित बच्चों के शिक्षण में सहायक उपकरण कौन से हैं? उत्तल लेंस के चश्मे, दृष्टि यंत्र, दृष्टि कैमरा, चलायमान टेलीस्कोप, चित्रों को बड़ा प्रदर्शित करने वाले यंत्र। तो जो आंशिक रूप से दृष्टिबाधित बच्चे हैं जिनको दिखाई कम देता है, तो उनके शिक्षण में ये जो उपकरण हैं ये सहायक हैं, ठीक है, जितने भी ये उपकरण दे रखे हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, वाक दोष वाले बच्चों की शिक्षा कैसी होनी चाहिए? वाक दोष वाले बच्चों की शिक्षा किस तरह होनी चाहिए, इसके ये पॉइंट यहाँ पर दे रखे हैं। पहला पॉइंट है पर्याप्त अभिप्रेरणा प्रदान करनी चाहिए। जो शिक्षक है वो बच्चों को पर्याप्त अभिप्रेरणा, मतलब उनको मोटिवेशन देता रहे बोलने में कि आप बोल बोलिए, छात्रों से छात्रों को वो मोटिवेशन देगा कि आप बोलिए। दोष पर बल नहीं देना चाहिए। अगर बच्चे से कोई दोष हो जाता है, मतलब बोलने में अगर कोई त्रुटि हो जाती है, कोई दिक्कत हो जाती है, तो उस दोष पर बल नहीं देना चाहिए शिक्षक को। दोष का निदान कर उपचार करना चाहिए। अगर कोई समस्या हो रही है तो उसको पहचान कर उसका उपचार करे शिक्षक। वाक अभ्यास कराना चाहिए, उसको रीडिंग पर ध्यान देना चाहिए। जो शिक्षक है वो छात्र को रीडिंग का अभ्यास कराए, बोलने का अभ्यास कराए। लज्जा व घबराहट से बचाना चाहिए। अगर छात्र वाक दोष से पीड़ित है और वो शर्मा रहा है, लज्जा कर रहा है, घबरा रहा है, तो उससे शिक्षक को बचाना चाहिए, उसकी लज्जा और घबराहट को दूर करना चाहिए। अगला प्रश्न है, अस्थि बाधिता के कितने प्रकार होते हैं? अस्थि बाधिता के आठ प्रकार होते हैं। देखिए यहाँ पर अगर ये प्रश्न एक नंबर में आ जाए तो आपसे पूछ ले अस्थि बाधिता के कितने प्रकार होते हैं, तो आप केवल आठ लिखकर छोड़ दीजिए, आपको एक नंबर पूरा मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर अगर दो नंबर में प्रश्न आए तो ये आपके इसके आठों प्रकार भी आप जरूर लिखिए, तभी आपको दो नंबर मिलेगा। तो अस्थि बाधिता के प्रकार होते हैं, पहला है लूले लंगड़े या हथकटे, दूसरा है एक या अधिक अंगों का लकवा, तीसरा है पांव फिरा, चौथा है मेरुदंड का वक्र होना, पांचवा है विकृत नितंब, छठा जो है प्रकार इसका मस्तिष्कीय पक्षाघात, सातवां है मेरुदंडीय द्विमुखी और आठवां है मांसपेशीय असमर्थता। तो ये क्या है आपका मेरुदंडीय द्विमुखी, ठीक है। तो ये आपके आठ आपके अस्थि बाधिता के प्रकार हो गए। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या बारह, समस्यात्मक बालकों के व्यवहार का क्या कारण है? आखिर जो उनका व्यवहार है, ऐसे बालक क्यों बन गए? उन वो जो बालक हैं वो समस्यात्मक बालक क्यों बन गए, इनके व्यवहार का आखिर कारण क्या है? तो यहाँ पर पहला कारण है अनुवांशिक कारण। अनुवांशिक कारण तो आप समझते हैं कि पिता से पुत्र में मिलता है, ठीक है। पिता से जो उसकी संतानें हैं उनसे जो भी गुण मिलते हैं वो होते हैं अनुवांशिक गुण, ठीक है। तो अगर जो उनके पिताजी हैं या माताजी हैं अगर वो भी समस्यात्मक हैं तो बच्चा भी समस्यात्मक हो सकता है, तो इसे कहते हैं अनुवांशिक कारण। शारीरिक कारण हो सकता है, स्वभाव संबंधी व संवेगात्मक कारण हो सकता है, सामाजिक व परिवेशी कारण हो सकता है। आसपास के लोग ही अगर समस्यात्मक हैं तो छात्र भी समस्यात्मक बन जाता है। अगला है एनटीएस का पूर्ण रूप लिखो। एनटीएस ये क्या हो गया? राष्ट्रीय प्रतिभावान विद्यालय, नेशनल टैलेंट स्कूल। अगला प्रश्न है, निर्देशन की आवश्यकता के दृष्टिकोण लिखो। कितने दृष्टिकोणों से निर्देशन की आवश्यकता है? तो आप देख सकते हैं सामाजिक आर्थिक दृष्टिकोण से निर्देशन की आवश्यकता है, मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से निर्देशन की आवश्यकता है, शैक्षिक दृष्टिकोण से निर्देशन की आवश्यकता है। अब अगला प्रश्न है कि शैक्षिक दृष्टिकोण से निर्देशन की आवश्यकता क्यों है, इसके आप बारे में बताइए। शैक्षिक दृष्टिकोण से निर्देशन की आवश्यकता क्यों है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पाठ्यक्रम का चयन करने हेतु, जो भी पाठ्यक्रम बच्चों को पढ़ाया जाना है उसका चयन करने हेतु निर्देशन की आवश्यकता है। अपव्यय व अवरोधन रोकने हेतु निर्देशन की आवश्यकता है। बढ़ती छात्र संख्या को निर्देशित करने हेतु या फिर कह सकते हैं बढ़ती छात्र संख्या को नियंत्रित करने हेतु निर्देशन की आवश्यकता है। चौथा पॉइंट है, अनुशासनहीनता खत्म करने हेतु निर्देशन की आवश्यकता है। पांचवा पॉइंट है, विद्यालय में समायोजन की समस्या को खत्म करने हेतु निर्देशन की आवश्यकता है। आपको मालूम है ना कि सामान्य बालक और विशिष्ट बालक आपस में समायोजन नहीं कर पाते हैं, तो समायोजन की जो समस्या है उसको खत्म करने के लिए निर्देशन की आवश्यकता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 16, रूथ स्ट्रैंग के अनुसार, ये एक मनोवैज्ञानिक हैं, रूथ स्ट्रैंग के अनुसार परामर्श का क्या उद्देश्य है? तो रूथ स्ट्रैंग के अनुसार परामर्श का उद्देश्य आत्म परिचय व आत्मबोध है। याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है, ये परिभाषा भी आ सकती है कि परामर्श का उद्देश्य क्या है रूथ स्ट्रैंग के अनुसार। तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो परामर्श का उद्देश्य है आत्म परिचय या आत्मबोध। अगला प्रश्न है, परामर्श की विधियां कितनी होती हैं? परामर्श की विधियां कितनी होती हैं? दो विधियां होती मुख्यतः, व्यक्तिगत और समूह परामर्श। ये तो आप जानते हैं, व्यक्तिगत का मतलब किसी एक व्यक्ति को परामर्श दिया जा रहा है और समूह परामर्श मतलब कई लोगों का समूह बना लिया गया, उनको एक साथ परामर्श दिया जा रहा है। अगला प्रश्न है, मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र प्रयागराज के कार्य लिखो। तो यहाँ पर प्रश्न में ही एक प्रश्न छुपा है, मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र कहाँ है? ये है प्रयागराज उत्तर प्रदेश में। अब इसके आप कार्य लिखिए। देखिए अगर आप पॉइंट वाइज लिखेंगे तो निश्चित तौर पर जो एग्जामिनर होगा वो आपको नंबर जरूर देगा, नंबर काटने के उसका कोई चांस ही नहीं रहेगा, इसलिए आप हमेशा पॉइंट वाइज उत्तरों को लिखिए। मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र प्रयागराज के कार्य निम्नलिखित हैं। मनोविज्ञान शाला के कार्यों को मंडल स्तर पर सेवा प्रदान, मतलब जो मनोविज्ञान शाला उत्तर प्रदेश में बनी है प्रयागराज में, उसके कार्यों को मंडल स्तर तक पहुंचाना मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र का कार्य है। छात्रों को व्यवसाय चुनने में परामर्श देता है। जो मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र है ये छात्रों को व्यवसाय चुनने में मदद करता है। और जो मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र है ये विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को परामर्श देता है। और ये क्या करता है, छात्रों को मनोवैज्ञानिक समस्याओं के निवारण हेतु परामर्श देता है। तो यहाँ पर ये चार मुख्यतः काम लिखे हुए हैं मनो मंडलीय मनोविज्ञान केंद्र के। तो उम्मीद करता हूँ ये सारे जितने भी चार पॉइंट हैं ये आपके दिमाग में अच्छे से सेट हो जाने चाहिए। अगला है, विद्यालय परामर्श सेवा संगठन के कितने प्रारूप होते हैं? विद्यालय परामर्श सेवा संगठन के कितने प्रारूप होते हैं? मुख्यतः तीन प्रारूप होते हैं, रेखा संगठन, कर्मचारी संगठन, रेखा कर्मचारी मिश्रित संगठन। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप जरूर याद कर लीजिए। अगला प्रश्न है, बाल अधिगम को श्रेष्ठ स्थायी बनाने के लिए किसे परामर्श दिया जाता है? ऐसा प्रश्न बहुविकल्पी में आ सकता है। आपको तीन ऑप्शन दे देगा, शिक्षकों, अभिभावकों और बच्चों, और एक ऑप्शन होगा उपर्युक्त सभी। तो बाल अधिगम को श्रेष्ठ स्थायी बनाने के लिए किसे परामर्श दिया जाता है? इन तीनों को परामर्श दिया जाता है।
शिक्षकों, अभिभावकों और बच्चों। अब यहाँ पर कुछ लोग बाल अधिगम देखकर हो सकता है केवल बच्चों को टिक कर दें, लेकिन यहाँ पर ये तीनों हैं, इन तीनों को परामर्श दिया जाता है बाल अधिगम को श्रेष्ठ व स्थायी बनाने के लिए। तो दोस्तों ये Model paper 2 के 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न थे। उम्मीद करता हूँ सारे प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। दोस्तों यहाँ पर आपके लिए जो प्रश्न है वो देख लीजिए, टी ए टी क्या है, टैट क्या है, शैक्षिक परीक्षण, मानसिक परीक्षण, व्यक्तिगत व्यक्तित्व परीक्षण या फिर उपर्युक्त सभी। इसका क्या सही उत्तर है हमें नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं कि टी ए टी क्या है। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस प्रश्न का उत्तर नीचे कमेंट में करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबा लें। ओके दोस्तों, इसी तरह के Model paper पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।